पूछी तो मोदी जी की डिग्री जा रही थी, मोदी जी की डिग्री के बारे में चर्चा हो रही थी, पूछा जा रहा था कि असली है, नकली है, कब की है, कब की नहीं है। लेकिन इस बीच में एक बड़ी खबर निकल करके सामने आई है। खबर उनके लिए है जो डिग्री लेने के लिए, असली डिग्री लेने के लिए पढ़ाई लिखाई कर रहे हैं, और पढ़ाई लिखाई जो बच्चे कर रहे हैं उनकी किताबों के अंदर से कुछ ऐसी चीजें मिटा दी गई है, कुछ ऐसी चीजें धूमिल कर दी गई हैं जो शायद मौजूदा सत्ता के अंदर बैठे लोगों को पसंद नहीं आ रही। और देखिए, ना जाने मोदी जी को सलाह देने वाला कौन है। नोटबंदी करके नोट बदल दिए, अब नोटबुक और बुक की बारी है। ना जाने मोदी जी को सलाह कौन दे रहा है। गूगल के इस दौर के अंदर अब चले हैं मुगल का दौर मिटाने, अब चले हैं RSS के ऊपर जो बैन लगा था उसको हटाने, आप चले हैं कि कैसे जो है वो गुजरात के दंगे हुए थे उसको हटाने। ये कमाल की बात है साहब, गूगल का दौर है, इस बात को समझिए। टेक्नोलॉजी का दौर है, इस बात को समझिए। किताबों से हटा लेंगे। लोग तो अमेरिका के इतिहास को खंगाल डालते हैं, लोग तो जो पढ़ने वाले हैं वो रूस के इतिहास को पढ़ेंगे, वो ईरान के इतिहास को पढ़ेंगे, वो इराक को पढ़ेंगे, वो RSS पर बैन कैसे लगा था इसको पढ़ेंगे, वो गोडसे कौन था, उसने क्यों आखिरकार हिंदू मुस्लिम एकता के सबसे बड़े उस वक्त के सबसे बड़े हितकारी कैसे गांधी जी की हत्या गोडसे ने कर दी जो कि हिंदू मुस्लिम एकता की वजह से चिढ़ता था। कैसे इन चीजों को मिटा पाएंगे आप और कैसे जो है कोशिश हो रही है। मैं खबर दिखाता हूं आपको। ये आप देखिए, नवभारत टाइम ने छापा है, बारहवीं की किताब से गांधी की हिंदू मुस्लिम एकता RSS पर बैन से जुड़े हिस्से हटाए गए। कैसे चीजें हो रही है गुजरात से। इसी खबर में आप देखिए, गुजरात दंगों से जुड़े हिस्से ग्यारहवीं की किताब से हटाए गए। मैं आपको दिखाऊंगा कि पहले क्या पढ़ाया जा रहा था और अब क्या नया पढ़ाया जाएगा। देखिए जरा, समझिए जरा इस बात को और समझ करके देखिए कि आखिरकार किसी को न जाने इस बात से इतनी दिक्कत क्या है, किसी को न जाने इस बात से इतना डर क्या है। अब एनसीईआरटी इस पर क्या कह रही, क्या जवाब आया वो भी मैं आपको बताऊंगा। भास्कर ने जो है इसको लेकर के लिखा है, भास्कर ने कहा है कि एनसीईआरटी ने महात्मा गांधी से जुड़ी कई बातें हटी, गोडसे को ब्राह्मण बताने वाला हिस्सा और गुजरात दंगे से जुड़ी हुई बातें भी सिलेबस में नहीं है। अब एनसीईआरटी के जो निदेशक हैं वो इसी आ, में आप आगे देखिए, किसी भी विचारधारा के दबाव में आकर के एनसीईआरटी के सिलेबस में बदलाव नहीं किए गए। मतलब खुद ही जो है वो एनसीईआरटी को लगा कि चलिए हटाइए, बाकी कोई बात नहीं थी, ये ये कहना चाह रहे हैं। खुद ही एनसीईआरटी को लगा कि चलिए ये ठीक नहीं है। और आगे जो है शिक्षा मंत्री क्या कह रही वो भी मैं आपको बताऊंगा। लेकिन जरा आप ये देखिए, एनसीईआरटी से गांधी और गोडसे से जुड़ी हुई जो बातें हटाई गई है, पहले क्या पढ़ाया जा रहा था और अब क्या जो है उसमें बदलाव हुआ है, ये आप देखिए। गोडसे को ब्राह्मण बताने वाला हिस्सा हटाया गया है। क्या था इसमें? कक्षा बारहवीं की पॉलिटिकल साइंस की किताब से जुड़ी गांधी की हत्या से जुड़ा हिस्सा भी हटा लिया गया है, जिसमें उन्हें मारने वाले को ब्राह्मण और कट्टरपंथी हिंदू अखबार का संपादक बताया गया था। इसको हटा दिया गया है। अब क्या लिखा है नई किताब के अंदर? नई किताब में जोड़ा गया हिस्सा 30 जनवरी को एक प्रार्थना सभा में एक युवा एक युवा व्यक्ति ने गांधी पर गोली चलाई, हत्यारे ने बाद में आत्मसमर्पण कर दिया, व्यक्ति की पहचान नाथूराम गोडसे के तौर पर हुई। यानी पूरी तरह से जो है वो नाथूराम गोडसे से उन सारी चीजों को हटा दिया गया जो सारी चीजें उसके साथ में जुड़ी हुई थी, और वो सारी चीजें बता रही थी कि उन चीजों की वजह से उसका दिमाग ऐसा हुआ। कोई एक सामान्य इंसान, कोई एक सामान्य इंसान जो है वो तो ऐसा नहीं सोच सकता, लेकिन कैसे गोडसे को जो है बिल्कुल एक सामान्य इंसान, एक कोरा इंसान की तरह पर पेश किया गया है कि वो एक व्यक्ति था, उस व्यक्ति की पहचान जो है नाथूराम गोडसे के रूप में हुई है। उस व्यक्ति का किसके साथ में लेना देना था? वो व्यक्ति जो है गांधी, जो सबसे बड़े हिंदू मुस्लिम एकता के जो हितकारी थे, उस अवधारणा की वजह से उसने गोडसे ने गांधी जी के ऊपर गोलियां चलाई। इस बात को हटा दिया गया है, वजह हटा दी गई है ताकि आगे आने वाले लोग पढ़ ही ना पाए। अब आगे आने वाला जो समय है वो हिंदू मुसलमान एकता को कैसे, किस तरह से देखेगा, इस बात पर भी सोचिए आप। इसी में आगे देखिए आप, गुजरात दंगे से जुड़ी हुई बातें भी हटाई गई हैं। कक्षा 11 की समाजशास्त्र की किताबों से 2002 में गुजरात दंगों से गुजरात दंगों से जुड़ी हुई बातें भी हटा दी गई है। इसमें लिखा है कि कैसे रिहायशी इलाके में, अब देखिए गुजरात दंगों को लेकर के पूरी बातें जो है हटा दी गई है, नई बातें देखिए आप, कैसे रिहायशी इलाके में धर्म, जाति और नस्ल के आधार पर बटे होते हैं और 2002 में दंगों के बाद से यह बंटवारा और कैसे बढ़ा। तो कैसे चीजें बताई जा रही है और कैसी चीजें दिखाई जा रही है, इस चीज को आप समझिए। RSS पर बैन वाला हिस्सा भी हटा दिया, देखिए आप। और फिर एनसीईआरटी कहती किसी विचारधारा के दबाव में ऐसा नहीं हुआ है। कक्षा बारहवीं की पॉलिटिकल साइंस की किताब से गांधी जी की हत्या के बाद में सरकार ने सांप्रदायिकता फैलाने वाले सांप्रदायिकता फैलाने वाले संगठनों के खिलाफ कार्रवाई की और RSS जैसे संगठन पर प्रतिबंध लगा दिया था, इस बात को हटा दिया गया है। और सरकार कह रही है, एनसीईआरटी कह रही है कि सब कोई विचारधारा के दबाव में ऐसा नहीं हुआ है। राज्य मंत्री का बयान आप सुनिए। अन्नपूर्णा देवी है, राज्य शिक्षा राज्य मंत्री हैं और राज्यसभा के अंदर इन्होंने जवाब दिया। क्या लिखा है? कोरोना महामारी की वजह से स्कूल के स्कूली शिक्षा के नुकसान को ध्यान में रखते हुए छात्रों के तनाव और भार को कम करने के लिए सिलेबस को कम किया जा रहा है।
अब कोरोना महामारी का जो है वो पता नहीं कितना ढोल पीटा जाएगा, कहां तक पीटा जाएगा। कोरोना महामारी होती है तो कहते हैं कि साहब महंगाई बेरोजगारी कोरोना महामारी की वजह से बढ़ रही है। बच्चों के स्कूल से सिलेबस जो है वो कोरोना महामारी की वजह से कम किया जा रहा है। लेकिन इनकी कोई रैलियां कम हुई हो तो बता दीजिए, इनके कोई और प्रोग्राम कम हुए हो तो बता दीजिए, इनके किसी और प्रोग्राम में कम खर्चा किया गया हो तो बता दीजिए, कहीं पर अगर अपने लिए कोई कटौती की हो तो बता दीजिए, कोई एक रैली जो है वो अगर कम की हो मोदी जी ने तो बता दीजिए। यहां तक कि जब पीक पर कोरोना था बंगाल के अंदर, जब कांग्रेस ने कहा कि हम करो, हम जो है वो पॉलिटिकल रैली करेंगे ही नहीं, और नहीं की वाक्य में, और जो सत्ता पार्टी वहां पर थी राज्य, राज्य सरकार ममता बनर्जी, वो कह रही थी कि तीन चरणों को जो है वो एक चरण में करवा दीजिए, चरण जो है छोटे करवा दीजिए, चुनाव को छोटा कर दीजिए, जल्दी वोटिंग करवा करके खत्म करिए। लेकिन सारे काम समय पर हुए, मोदी जी की रैलियां हुई, और फिर देखिए, और फिर कहते हैं कि साहब नहीं, हम तो कुछ कह ही नहीं रहे हैं, हमारे यहां पर तो कुछ दिक्कत ही नहीं है, हम तो एनसीईआरटी जो है वो अपने आप से जो है वो काम कर रहा है, इसमें किसी प्रकार की कोई चीजें नहीं है। हिंदी की बुक से गजल और गीत भी हटा दिए हैं। बताइए, गजल और गीत जो है वो हटा दिए गए हैं और खुद मोदी जी संसद के अंदर शेर और शायरी करते हैं। कमाल की बात है। सेंट्रल इस्लामिक लैंड चैप्टर भी नहीं पढ़ाया जाएगा, चलिए ये भी ठीक है। और देखिए आप, स्वतंत्र भारत में राजनीति, इसके अंदर स्वतंत्र भारत में राजनीति की किताब से जन आंदोलन का उदय और एक दल के प्रभुत्व को के का दौर, उसको भी हटा दिया गया है। तो चलिए साहब, 2014 से देश की आजादी हुई, ये बता दीजिए। चलिए साहब, ये बता दीजिए कि 2014 से ही देश का इतिहास शुरू होता है और 2014 से ही देश का भविष्य शुरू होता है। कमाल की बात है साहब, ऐसी ऐसी चीजें सरकार कर रही है, ना जाने कौन सा जो है उससे पहाड़ टूट पड़ेगा, कौन सा जो है उससे क्या कर, क्या हासिल कर लेंगे। केवल और केवल जो है वो लोगों को कैसे, अब जितना इन चीजों को दबाया जाएगा उतना लोग खोद करके निकाल करके इनको पढ़ेंगे, उतना लोग जो है वो कहेंगे कि देखिए बारहवीं की कक्षा से इस बात को हटाया गया था, और सरकार आज है, आज हट गया है, कल सरकार हट जाएगी, कोई सरकार दूसरी आएगी, उसको लगेगा कि नहीं ये चीजें तो होनी चाहिए, तो फिर डल जाएंगी चीजें। लेकिन देखिए कैसे जो है वो कौन से काम के ऊपर फोकस है, महंगाई पर कितना फोकस है, बेरोजगारी पर कितना फोकस है, लोग जो लगातार पिस रहे हैं, मर रहे हैं, आत्महत्या कर रहे हैं, उन पर कितना फोकस है। सोचिए जरा इस बात को। शेयर कीजिए इस खबर को, लोगों तक पहुंचाइए। आप क्या सोचते समझते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दीजिए, और इसी तरह की तमाम खबरों के लिए online news india सब्सक्राइब कीजिए, साथ में जो बेल आइकन है घंटी उसको जरूर दबाइए, ताकि जैसे कोई खबर अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन सीधे सबसे पहले आपको मिल सके। धन्यवाद।
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर।